Hello friends, welcome back to our channel Delhicoupleinsouth. तो आज की मेरी recipe है Friedrice, और Friedrice खाना किसे पसंद नहीं था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल जिसे मैंने गरम कर लिया है। एक प्याज जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। प्याज को थोड़ा फ्राई होने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च, कुछ कटा हुआ लहसुन, अदरक। अगर आप भी सिंपल खाना खा खा के बोर हो गए हैं तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। अब इसमें ऐड करेंगे वन बाउल बीन्स। आपको जो भी वेजिटेबल पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ बीन्स यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो शिमला मिर्च, गाजर और मटर का यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच मैगी मसाला। जो मैगी मसाला है वो जो आपके Friedrice को और भी ज़्यादा टेस्टी बना देगा। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च। लाल मिर्च आप अपने Taste के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। और अब सारी वेजिटेबल को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा अजीनोमोटो। लगभग पाँच मिनट हो गए हैं तो अब इसमें ऐड करेंगे बॉइल्ड राइस। आप इसकी जगह बचे हुए चावल का यूज़ भी कर सकते हैं। जो मैंने Friedrice की ये recipe बताई है बहुत ही जल्दी और झटपट बनने वाली recipe है और बहुत ही इजी ढंग से बताया है इसे। अब इन राइस में ऐड करेंगे दो चम्मच सोया सॉस। यहाँ पर मैं आपको एक टिप्स बताना चाहूँगी कि जब भी आप सोया सॉस ऐड करें तो राइस डालने के बाद ही ऐड करें। यहाँ पर मैं डेढ़ चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ, आप अपने Taste के अकॉर्डिंग यूज़ करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच विनेगर। सोया सॉस का यूज़ हमने राइस डालने के बाद इसलिए किया है ताकि जो सोया सॉस का कलर है सिर्फ राइस में आए, वेजिटेबल में ना आए। तो चलिए अब इस राइस को अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि ये सारे वेजिटेबल में अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए हमारे जो राइस है वेजिटेबल में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और बन के रेडी हो चुके हैं। और जब भी आपको इसे सर्व करना हो तो गर्मा-गर्म ही सर्व करें। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें।
मज़ेदार Friedrice बन के तैयार है। आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसी Friedrice बनी है ये। इसको आप किसी भी चीज़ के साथ ट्राई कर सकते हैं, स्पेशली मंचूरियन के साथ। अगर आपको मंचूरियन के साथ ट्राई करना है तो मंचूरियन की recipe भी मैं लिंक में शेयर कर रहा हूँ। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को आप लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को आप शेयर करें। और हाँ, जो न्यू व्यूअर्स हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ-साथ वो बेल बटन दबा दें।